बारतिय गुर्शी अनुसंधान परिशद्वारा राज्थान के टोंक स्थित केंडरी भेड एवं उन अनुसंधान केंडर में एक अध्यन ब्रह्मन का आयुजन किया गया मद्धपाल धंकर विकास मंच के अध्यक्ष संतोष महात्मे के नतरित्व में एक प्रतिनी दी मंडल ने इस शोत केंडर का दोरा किया इस दोरे के दोरान केंडर के विशेशक्यों ने प्रतिनी दी मंडल को विबिन विश्यों पर व्रस्तित जान कारे दी अमरावती में बड़े पैमाने पर खाना बदोश चरवाहों की अपनी विभिन समस्या हैं इन में सबसे बड़ी समस्या चराई शित्र की है साधरन गुमन्तु चरवाहे साल के 7-8 महने अपने पश्चूों के साथ गुमते हैं और बरसात के मौसम में 4-5 मेने एक हिस्थान पर रहते हैं इस दोरान उनकी बक्रियों और भेडों को परियाप्त चारा नहीं मिलता साथी वनवेभाग के दमनकारी पुराने नियमों के आधार पर वनकरमिचारी अवैद रंगदारी का सहार लेते हैं बेड के उतपादित उन, खाद और मास आधी के उतपादन के लिए उचित, विपनन, प्रणाली की कमी के कारण इस असंखटित और खाना बदोश समाच का एक बड़ा वर्ग बार बार अन्याय का शिकार होता है पशुधन उनकी आय का मुक्हिस रोत है और चारा उनकी सबसे बड़ी समस्या है इंजबलन्त प्रश्न पर मेंडपाल धनगर विकास मंच के संस्थापक अध्यक्ष संतोश महात्मे के नत्यत्व में एक प्रतिनी धी मंडल ने केंद्रे पशुपालन मंत्री पुरुशुत्तम रुपाला की उपस्थती में डॉक्टर विकास महात्मे के साथ नागपूर के रवी भवन में मुलाकात की इस बैठक में चरवाहा समुदाय के विभिन्न मुद्धों पर चर्चा की गई भारत सरकार अंतरगर केंद्रिय भेंड यह उन संधान संस्ता अभिका नगर राजस्थान यह संस्ता का उन्हों ने नाम बता है और उनके तरब जाने के लिए हमको शिपरस की कि वहां जाएके तुम वहां के जो रिसर्च जो बातों पर विजिट कीजिए और विजिट करने के बाद आपको बहुत सारी मालूमात मिल सकती है ऐसा फिर हमने हमारी सवस्ता जो है उनके तरफ से एक अब्यास दावरा के लिए आज हम ताजस्तान में आ चुके है और बहुत सारे राडिस्थान के टोंग जीले के अविका नगर में भेड और बकरियों पर व्यापक रूप से शोत किया जाता है संस्थापका द्यक्ष संतोष महात्मे के नत्रित्व में बेंटपाल धनगर विकास मंच के एक प्रतिनी दीमंडल ने अनुसंधान केंद्र का दोरा किया सबसे पहले अनुसंधान केंद्र के निदेशक डॉक्टर अरुन कुमार तोमर ने यहां सभी विभागों में चल रहे शोत की जानकारी दी तब प्रत एक विभागा द्यक्ष ने उस विभाग के गेहन शोत के बारे में बताया पहले भी महारास्ट के जो पुसुपालन और किर्शी मंत्री थे सुनिल कैदार साथ उन्हें निदेश संस्थान में अपनी टीम के साथ विजिट किया था वो भी यहां की गत्विद्यों से काफियो प्रभावी थे और अब भारत सरकार के मान्य मंत्री स्री रुपाला साब के आवान पर वहां के जो बेड पालन धनकर विकास मंच जो महारास्टा का है उनके स्री मात्मा संतोष मात्मा जी ने यहां पर भरमन किया मेड़पाल धनकर विकास मंच के संस्था पकद्यक्ष संतोष मात्में हमारे जिले में चरवाहा समुधाय के उत्थान के लिए अग्रेणी रही है इसलिए मेड़पाल धनकर विकास मंच सोच रहा है कि महाराश्ट में इस तरह की पहल कैसे की जा सकती है और भटक्ती चरव अरुन जोशी, UCN News, अमरावती